हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी चटपटा south Indian style chicken fry बनाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। इस तरह से अभी chicken fry बनाएंगे ना, एकदम सॉफ्ट और जूसी बनेगा और इंस्टेंट आप इसको घर पे बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक किलो मैंने चिकन लिया है और चिकन के थोड़े से छोटे छोटे पीसेस करवा लेने हैं। ज़्यादा बड़े पीस नहीं रखने हैं, ज़्यादा बड़े पीस रखे हैं ना वो जल्दी पकते नहीं है। अब पहले आपको चिकन को धोने का तरीका बताता हूँ, इसको धोते कैसे। इसमें आपने दो बड़े चम्मच vinegar ऐड करना है, एक चम्मच नमक ऐड कीजिए, साथ में पानी ऐड करना है। नमक और vinegar के साथ मिक्स करके आप चिकन को धोएंगे, एक तो इसकी स्मेल खत्म हो जाएगी, दूसरा बाहर से ब्लड वगैरह लगा होता है ना वो अच्छे से निकल जाता है। तो दो से तीन मिनट तक इसी पानी में छोड़ दीजिए और इसका देखिए चिकन एकदम आपको वाइट मिलेगा और चिकन का जो पानी है वो कितना यहाँ पे अलग से हो रखा है। तो इसके बाद आपने चिकन को पानी से निकाल देना और एक बार फिर से इसको धो लेना है। फिर आप इसको ना थोड़ी देर छन्नी के ऊपर रख दीजिए ताकि इसमें जितना पानी है पूरा निकल जाए। फिर आपने चिकन को मैरिनेट करना है। एक चम्मच आप इसमें नमक ऐड कीजिए, थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करना है और इसके साथ में थोड़ा सा आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड कीजिए और एक बड़ा चम्मच आपने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करना है। अच्छी तरह से चिकन को नमक मिर्च हल्दी के साथ आपने मिक्स कर लेना है और कम से कम दस मिनट तक इसी मैरिनेशन में चिकन को छोड़ देना है। तब तक और तैयारी कर लीजिए जब तक चिकन मैरिनेट हो रहा है। मसाला बनाने के लिए आपको यहाँ पे तीन प्याज चाहिए होंगे। ज़्यादा हम प्याज टमाटर का यूज़ भी नहीं करेंगे यहाँ पे। तो जो प्याज है ना, या तो आप इसको फाइन चॉप कर लीजिए या फिर आप इसको स्लाइस काट लीजिए। अगर आपने इसको स्लाइस काटना है तो जितना पतला स्लाइस काट सकते हैं ना उतना पतला स्लाइस काटिएगा। तो देखिए प्याज को मैंने लंबा लंबा काट लिया है। मसालों का यूज़ करना है, साबुत मिर्च चाहिए, जावित्री, साथ में बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी और करी पत्ता का आपने यूज़ करना है। तो ये आपने अलग ही मसाला बना के तैयार करना है, इसी का अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद यहाँ पे मैंने आयरन की कढ़ाई ली है, इसमें सबसे पहले करी पत्ता ऐड कर देंगे। करी पत्तों को आपने थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेना है ताकि जब हम इसको ग्राइंड करें अच्छी तरह से इसका ना पाउडर बन जाए। तो ओके, देखिए करी पत्ता को थोड़ा सा मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया है। फिर आपने इसमें साबुत धनिया ऐड करना है, तो एक चम्मच आप साबुत धनिया ऐड कीजिए, आधा चम्मच आपने साबुत जीरा ऐड करना है, एक छोटा चम्मच आपने इसमें saunf ऐड करनी है। मोटी बारीक saunf जो भी हो वो डाल सकते हैं और जो भी खड़े मसाले लिए थे ना वो ऐड कर देने हैं। साथ में कश्मीरी मिर्च भी मैंने ऐड कर दिया है। तो खड़े मसाले आपने एक दो दो ही पीस डालने, ज़्यादा नहीं डालने, नहीं तो मसालों का फ्लेवर ना ज़्यादा हो जाएगा। तो मसालों को आपने तीन से चार मिनट तक यहाँ पे ना ड्राई रोस्ट कर लेना है ताकि ये थोड़े से सूख जाएँ और अच्छी तरह से बाद में ग्राइंड भी हो जाएँ। तो मसालों को ड्राई रोस्ट कर लिया है, ठंडा कर लीजिए और इनको आपने ग्राइंडर जार में डाल देना है। इसके साथ में आपने थोड़ा सा लहसुन ऐड करना है। तो ओके, देखिए बारह से पंद्रह आप लहसुन की कलियां लीजिए, वो डाल दीजिए। साथ में आपने ना तीखा करने के लिए थोड़ी सी हरी मिर्च ऐड करनी है, तो पाँच से छः मिर्च डाल सकते हैं, तीखा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें अदरक ऐड किया है और इसके साथ थोड़ी सी धनिया की डंठल ऐड की है। आधा छोटा चम्मच आपने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है, आधे से कम चम्मच आप इसमें हल्दी पाउडर ऐड कीजिए।
जार को ऊपर से कवर कर देते हैं और इसका आपने पेस्ट बना लेना है। अगर आपको पानी डालने की ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। तो ओके, देखिए इस तरह से आपने एक सेपरेट मसाला बना के तैयार करना है। फिर आपने कढ़ाई लेनी है, उसमें आपने ऑयल ऐड करना है। तो ओके, देखिए लगभग सत्तर से अस्सी एम एल आप इसमें ऑयल ऐड कीजिए। ऑयल जैसे गर्म हो जाएगा फिर आपने इसमें ना प्याज ऐड कर देना है। और प्याज ऐड करने और गैस की फ्लेम आपने हाई करनी है। हाई फ्लेम में कम से कम तीन से चार मिनट तक प्याज को यहाँ पे पका लेना है और कंटिन्यू आपने पलटा चलाते रहना है। ज़्यादा आपने प्याज को गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, यहाँ पे प्याज को थोड़ा कच्चा ही रखना है। तो ये देखिए प्याज को मैंने पका लिया, इसका जो कच्चा टेस्ट है ख़त्म हो चुका है। फिर आपने इसके अंदर मैरिनेट किया हुआ चिकन ऐड कर देना है। तो यहाँ पे हम इस चिकन को बनाने के लिए टमाटर का यूज़ नहीं करेंगे, बाकी खट्टा कैसे करना है वो मैं आपको लास्ट में बताऊँगा। तो क्या देखिए अब गैस की फ्लेम आपने हाई ही रखनी है और हाई फ्लेम में आपने ना चिकन को भी यहाँ पे पकाना शुरू करना है, क्योंकि चिकन ठंडा है तो जल्दी से हाई फ्लेम में इसको गर्म कर लेते हैं। अब जब चिकन के पीसेस का जो कलर है थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, गैस की फ्लेम आपने ना एकदम लो कर देनी है। इसके बाद चिकन को ऊपर से ना कवर कर दीजिए और चिकन को आपने आराम से यहाँ पे पकने देना है। तो देखिए प्लेट से मैंने चिकन को कवर कर दिया है, कम से कम पाँच से छः मिनट तक इसको पकने दीजिए। अब यहाँ पे चिकन को पकते हुए लगभग दस मिनट हो चुके हैं और गैस की फ्लेम मैंने एकदम लो रखी थी। और ये देखिए पानी के यूज़ मैंने बिल्कुल नहीं किया है। लो फ्लेम में चिकन को पकाएंगे, चिकन के अंदर जो पानी होता है वो भी छोड़ देगा और साथ में जो प्याज को कच्चा रखा था ना वो चिकन को यहाँ पे जलने भी नहीं देगा। तो ये देखिए दस मिनट का चिकन के जो लेग पीस है ना वो यहाँ पे टूटना शुरू हो चुके हैं। तो फिर आपने जो मसाला बना के रखा होगा ना वो मसाला ऐड कर देना है और मसाले को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो लो फ्लेम में पकाने से क्या होगा, चिकन के जो सारे पीसेज है ना एकदम सॉफ्ट और जूसी बनते हैं। अगर हाई फ्लेम में पकाएंगे तो क्या होगा, मॉइस्चर खत्म हो जाएगा, आपको पानी डालना पड़ेगा और चिकन के जो ब्रेस्ट के पीसेज होते हैं ना वो हार्ड हो जाते हैं खाने में। तो मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है, फिर से ऊपर से कवर कर दीजिए और इसको ना वैसे ही मीडियम टू लो फ्लेम में पकने दीजिए। तो यहाँ मुझे चिकन को पकाते टोटल यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे प्लेट हटाते हैं ऊपर से। और ये देखिए अब यहाँ पे जो चिकन है लगभग ना सत्तर से अस्सी परसेंट तक पक चुका है और जो चिकन के लेग पीस है ना वो तो पूरी तरह से देखिए पक चुके हैं, उसने हड्डी को छोड़ना शुरू कर दिया। तो इनको ना निकाल लेते हैं ताकि ये टूटे ना। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई कर देनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम यहाँ पे चिकन को पकने देना है ताकि चिकन में जितना भी ये पानी दिख रहा है ना वो सारा ड्राई हो जाए। तो मीडियम टू हाई फ्लेम में पकाएंगे तो पानी जल्दी ड्राई हो जाएगा और चिकन के जो पीस हैं वो टूटेंगे भी नहीं। तो ओके देखिए जो ब्रेस्ट के पीसेस है ना वो भी पक चुके हैं, आसानी से टूट रहे हैं यहाँ पे। तो इनको आप बिल्कुल ड्राई कर देंगे तो क्या होगा, जो मसालों की जितनी भी कोटिंग रहेगी ना सारी चिकन के पीसेस के ऊपर आ जाएगी। तो यहाँ पे देखिए लगभग 20 मिनट हो चुके हैं चिकन को पकाते हैं और 20 से 25 मिनट में जो चिकन है ना वो अच्छी तरह से पक जाता है। अगर आप 20 से 25 मिनट से ज़्यादा टाइम तक चिकन को पकाते हैं ना तो आपने देखा होगा चिकन के जो ब्रेस्ट पीस है ना वो हार्ड हो जाते हैं खाने में। बाकी जो लेग पीस और थाई होते हैं ना वो तो सॉफ्ट ही मिलेंगे आपको खाने में यहाँ पे। तो देखिए अब चिकन बिल्कुल ड्राई हो चुका है।
अब आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है। थोड़ा सा हरा धनिया डालिए, गरम मसाला वगैरह डालने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमने फ्रेश मसालों का यूज़ किया था, उससे अच्छा फ्लेवर आ चुका है। और खट्टा करने के लिए लास्ट में आपने इसमें नींबू का रस ऐड करना है। अगर आप आयरन की कढ़ाई में कभी भी कोई भी खाना बनाते हैं, टमाटरों का यूज़ मत कीजिए, कट छोड़ती है, खाना कसीला हो जाता है। तो लास्ट में आपने देखिए नींबू का रस डालना है, नींबू के रस को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और आपने चिकन को साथ साथ में कढ़ाई से निकाल देना है और गर्मा गर्म सर्व कर देना है। तो वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नए वीडियो के साथ। Thank you.